हेलो फ्रेंड, आज मैं बनाने जा रही हूँ पनीर मलाई कोफ्ता, जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो आप लोग भी फुल वॉच कीजिएगा और एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपना ढेर सारा सपोर्ट दीजिएगा। तो चलते हैं इसे बना लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और चार पांच प्याज को मैंने बड़े पीसेस में रफली कट कर लिया है। दस बारह लहसुन की कलियाँ ली हैं, अदरक के पीस लिए हैं और तीन चार छोटी इलायची को लिया है। चार पांच टमाटर को मैंने बड़े साइज़ में इसको भी कट कर लिया है। अब इसे ऑयल में डाल के मिक्स करके तीन चार मिनट के लिए ढक देंगे, जिससे कि प्याज टमाटर हमारा अच्छे से गल जाए। तो ये देखिए प्याज टमाटर हमारा बहुत अच्छे से गल चुका है। अब इसमें से लहसुन, अदरक और छोटी इलायची को अलग कर लेंगे और इसके साथ ही आधा प्याज टमाटर को भी ले लेंगे और इन सभी चीज़ों को मिक्सी में डाल के पीस लेना है। तो मैं यहाँ इसे पीस लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने पीस लिया है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा और ऑयल डाल रही हूँ और यहाँ पे मैंने किशमिश काजू को छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इसको डाल के रोस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए ये अच्छे से भुन चुका है, इसको भी अलग कर लेते हैं। और फिर से मैं कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालूँगी और तड़के के लिए मैं जीरा डाल दे रही हूँ, लाल मिर्च और दालचीनी डाल देंगे। और अब यहाँ पे जो मैंने प्याज टमाटर गलाया था उसको डाल देंगे और इसके साथ ही जो मैंने पीसा है उसको भी डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैं एक चम्मच जो है सब्जी मसाला डाल रही हूँ, एक चम्मच धनिया पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे और स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके चार पाँच मिनट जो है मसालों को अच्छे से भून लेना है। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसे भून लिया है। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा सॉस डाल ले रही हूँ, लगभग एक चम्मच, और एक चम्मच ही मैं इसमें चीनी डाल लूँगी। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पे मैंने आधा कटोरी फ्रेश मलाई ली है, तो आप घर की मलाई या मार्केट वाली मलाई ले सकते हैं, लेकिन वो फ्रेश होनी चाहिए। और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे अच्छे से फेंट लेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड मैंने इसमें डाल दिया है, लेकिन रिकॉर्डिंग नहीं हो पाई है। और साथ ही मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे ढक के एक दो उबाल आने तक पका लेंगे। तो पनीर मलाई कोफ्ता है तो इसलिए इसमें जो है क्रीमिस के लिए जो है मलाई बहुत ही ज़रूरी है। तो आधा एक कटोरी आप मलाई डालेंगे ना तो बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी। और यहाँ पे मैंने पनीर को कद्दूकस कर लिया है और उसे हल्का सा कद्दूकस करने के बाद मैश कर लेंगे।
और अब यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पनीर लेके इसे हथेलियों में ऐसे करके और इसके अंदर जो मैंने काजू और किशमिश को फ्राई किया है उसको डाल देंगे और इसे चारों तरफ से ऐसे फोल्ड करके इसके बॉल्स बना लेंगे। तो इसी तरीके से सभी बॉल्स को रेडी कर लेना है। तो ये देखिए हमने बॉल्स को बना लिया है। अब यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लोर पाउडर लिया है चार पाँच चम्मच और थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा नमक डाल के इसका पेस्ट बना लेना है और इसी पेस्ट में बॉल्स को डाल के और फ्राई कर लेंगे। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर पाउडर ना हो तो आप चावल का आटा भी ले सकते हैं। तो ये देखिए जब एक साइड से अच्छे से हो जाए तो इसे पलट के अलट पलट के फ्राई कर लेना है। तो ये बॉल्स ना बिल्कुल नहीं टूटेगा, बहुत ही ईज़िली बन जाता है। और जब इसे आप ग्रेवी में डालेंगे तो उसमें भी ये नहीं टूटेगा, बहुत अच्छे से ग्रेवी को एब्जॉर्ब करके फूल जाएगा और बहुत ही सब्ज़ी हमारी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए मैंने फ्राई कर लिया है और अभी ये चिपका हुआ है ना, तो जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा तो सारे बॉल्स को मैं अलग कर लूँगी। तो इसी तरह सभी बॉल्स को जो है फ्राई कर लेना है। और यहाँ पे हमारी ग्रेवी पहले से बनी हुई थी, अब मैं इसे हल्का सा और गर्म कर ले रही हूँ। तो इसकी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी ही अच्छी लगती है, तो उसके अकॉर्डिंग आप पानी डाल सकते हैं। और अब यहाँ पे जो बॉल्स है उसको मैं डाल ले रही हूँ। तो फ्रेंड ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस लगती है, बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है और साथ ही बड़ों को भी बहुत अच्छी लगेगी। तो आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग को ये रेसिपी कैसी लगी और अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। बहुत ही अच्छा लगता है जब आप लोग अपना सपोर्ट देते हैं, अपना ढेर सारा प्यार देते हैं। तो ये देखिए मैंने सभी बॉल्स को डाल दिया है और ऊपर से धनिया की पत्ती डाल देंगे। तो ये हमारी सब्ज़ी पूरी तरीके से रेडी हो चुकी है और फ्रेंड ये वाकई बहुत टेस्टी लगता है, आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.